21 जून बड़ा रविवार, सूर्य ग्रहन, असार मास की अमावस्या, घर के दर्वाजे से फैक्त यह एक छीज, धनकी देवी मा लक्ष्मी करेंगी धनवर्शा, गरीवी भूल जाएगी घर का रास्ता, राधी राधी दोस्तों कैसे हैं आप सब? दोस्तों, आज 21 जून को असार मास की अमावस्या है, और आज के दिन ही बल्या का सूर्य ग्रहन लगने जा रहा है, भारत में ये ग्रहन 21 जून की सुभह 9 बच कर 56 मर्ट पर शुरू हो जाएगा, जो 21 जून की तुपह 2 बच कर 28 मर्ट पर समाप्त होगा, ग्रहन के सूता कल 20 जून की रात को ही रात 9 बच कर 56 मर्ट पर शुरू हो गए हैं, जो ग्रहन के मुख्ष के साथ ही, याने की आज दोपहर 2 बच कर 28 मर्ट पर समाप्त होंगे, दोस्तों, धार्मिक दिश्टी कौर्ट से ग्रहन का विशीश महत्व होता है, हमारे शास्तों में ग्रहन से चु कारे भी बताए गए हैं, जिन्हें ग्रहन के बाद अवश्य ही करना चाहें, ऐसा करने से आप ग्रहन के दुश्प्रभाब से बच सकेंगे, इसके साथ ही आपको मा लक्ष्मी जी की भी असीम क्रपा प्राप्त होगी, और धन संबंधी समस्याएं दूर हो जाएंगी, दोस इसका दुश्प्रभाब प्रतिक मानक पर अवश्य ही पड़ता है, ग्रहन का यह दुश्प्रभाब और नकारात्मक शक्तियों का प्रभाब, कुछ दिन नहीं, कुछ महिनों नहीं, बल्कि कई सालों तक अपना असर दिखाता है, इसलिए ग्रहन के दुश्प्रभाब को तूर कहने के लिए आप नमक से करें कि छोटा सा उपाय दोस्तों नमक का नमक हमारे जीवन में बहुत उप्योग है नमक हमारी आईउ को भड़ाता भी है और नमक हमारी आईउ को घटाता भी वह जोति शास्तुमी दनमक का विशीश महत्म बता citation गया है जोतिशास्ति के अनुसार नमक को चंद्र और शुक्र का प्रतिनिधी माना गया है इसके साथ ही नमक को राहु का प्रतिक भी माना जाता है नमक के कई फायदें हैं जो हमारे पूरे घर की सुक्सम्रधी से जुड़े हुए हैं नमक में नकारात्मक शक्ति को अप्शो परिवार से दूर कर सकते हैं दोस्तों नकारात्मक उर्जा ही कई परिशानियों की जड़ होती है नकारात्मक उर्जा की बज़े से ही घर में लगाता कोई न कोई बीमार बना रहता है बनते काम बिगड़ने लगते हैं पैसा आता तो है लेकिन टिकता नहीं बेकार की कामों में खर्च हो जाता है नकारात्मक उजा की बचे से ही घर में लड़ाई छगड़े रहते हैं आपसी प्रेम खत्म हो जाता है आलत से रहता है जिसकी बचे से घर में साफ सफाई नहीं हो पाती और जिस घर में साफ सफाई नहीं होती गंदगी रहती है लड़ाई छगड और दृत्ता च्छाई रहती है यह सभी परेशानी नकारात्मक उजा और ग्रहर के दुश्प्रभाब की बज़े से होते हैं इन परेशानियों को दूर करने के लिए नकारात्मक उजा और ग्रहर के दुश्प्रभाब को दूर करने के लिए आप आज शाम एक मुठी में इसके बाद आप इस नमक को अपने सिर्पर से साथ बार clockwise खुमाएं, यानि कि आपको इस नमक को अपने सिर्पर साथ बार उसार ना हैं, नमक को सिर्पर साथ बार खुमाने के पर शाथ अब आप अपने मुख्य द्वार के बाहर इस नमक को फैंक दें, जरूरी नहीं है कि आ आप बाएं या दाएं किसी भी तरफ इस नमक को फैंक सकते हैं। नमक को फैंकने के पश्चात आप अपने घर के दर्वासे को बंद करके अंदर आ जाएं। और सबसे पहले अपने हाथ थूलें। आपके हाथ पर जो नमक लगा हुआ रह गया है उसे आप अपने कपड़ों से या किसी और जगे ना पहुँचें। सबसे पहले अपने हाथ साबुन से थूलें। इसके बाद अपने उपर गंगाजल का छिरका अवर्शे ही करें। दोस्तों अगर आपके खर के सामने किसी और का खर है या कोई ऐसा इस्थान नहीं है कि आप खर से बाहर इस नमक को फैक सकें। तो आप इस नमक को अपने टॉलेट में डाल कर फ्लश भी कर सकते हैं। दोस्तों इस उपाई को करने से आपके ऊपर किसी की बुरी नजर या टोक टोक होगी। नकारात्मक उर्जा का कोई प्रभाब होगा, ग्रहन का जो दुश प्रभाब होगा वह सभी दूर हो जाएगा। लेकिन ध्यान रखें आपको इस उपाई को लगाता तेन दुनों तक करना है। इस उपाई को करने से नकारात्मक उर्जा और ग्रहन के दुश प्रभाब दूर होने से आपके बिगड़े काम भी बनने लगेंगे। और मालक्ष्मी की आपको कृपा प्राप्त होगी। दूस्तों, ग्रहन के दुश प्रभाब और नकारात्मक उर्जा के प्रभाब को दूर करने के लिए। इसके साथ ही अगर आपके उपर पहले से ही किसी नकारात्मक उर्जा का प्रभाब है। आपका मन उदास रहता है, सब कुछ होने के बार भी आपको कुछ अच्छा नहीं लगता, आपको negativity का एहसास होता है, शरीर भारी भारी लगता है. मन बेचेन रहता है, आप बहुत चिंता में रहते हैं, तो आप नमक से ये उपाई अवश्य ही करें. इस उपाई को करने के लिए आप अपने दोनों हातों में थोड़ा सा साबुत नमक लें, साबुत नमक ना हो तो आप पिसा हुआ नमक भी ले सकते हैं, लेकिन ध्यान रखें, आपको बिल्कुछ साफ नमक लेना है, जिसमें मेच या हल्दी वगेरा कुछ ना मिला हो. अब नमक को आप अपने दोनों हातों में भर कर थोड़ी देर आप नमक की तरफ ध्यान से देखें, और मन ही मन यह बिचार करें कि आपके अंदर आपके शरीर पर जो भी नकारात्मक उजा का प्रभाव है, जो भी चिंता है, परिसानी है, कोई भै है, किसी की रोक टोक है, किसी की बुरी नजर है, वह सभी आपके शरीर में से निकल कर इस नमक में समा रही है, ऐसा आप सोचते हुए थोड़ी देर इस नमक को देखते रहें, थोड़ी देर नमक को देखने के पश्चात अब आप इस नमक को वाश विशन में डाल दें, और वाश विशन में पानी चलाते नमक को बहाते समय भी आप नमक को देखते रहें और यह सोचते रहें कि आपके ऊपर जो भी नकारात्मक उजा का प्रभाब था बुरी नजर या रोक रोक थी जो भी चिंता भैप परिशानी थी वे सब इस नमक के साथ बहर रही है और आप से दूर जा रही है इस मॉजिटिविटी का एहसास होगा दोस्तों ग्रहन और नकारात्मक उजा के दुश्प्रभाब को दूर करने के लिए इन उपायों के साथ-साथ आप कुछवातों का विशिश ध्यान रखें ग्रहन समाप्त होने के परशाद आपने ग्रहन के दौरान जो बस्तर पहन रखे आपको सिर्से इसनान करना है यान की महिलाएं भी ग्रहन के परशाद अपने बालों को अवश्य ही धोएं ग्रहन के बाद घर की साफ सफाई अवश्य ही करें घर में जाडू पहुचा अवश्य ही करें और पहुचा लगाते समय पहुचे के पानी में थोड़ा सा नमक भी ऐसा करने से आपके घर में जो भी नकारात्मक उजा होगी वहदूर हो जाएगी। इसनान करने के पश्चात आप अपने मंदर की साफ सफाई करें और रोजाना की तरह भगवान ची का पूचन करें और उन्हें भोग लगाएं। ग्रहन के बाद आप अपने पूरे घर में गंगा जल का छिड़काब अवश्य ही करें और अपने उपर भी गंगा जल का छिड़काब करें। लेकिन ध्यान रखें जिन महिलाओं को पीरड हो उनके उपर गंगा जल का छिड़काब ना करें। इसके साथ ही कच्रा रखने के इस्थान टॉयलेट में बातरूम में आप गंगा जलका छिड़का ना करें। ग्रहन समाप्त होने के पश्चाथ आप सूरे देव के शुद्ध बिम को अवश्य ही देखें। और सूरे देव को जल अर्पित करें। और आज के दिन आप प्याज लेसन मीट अंडा का सेवन भूल कर भी ना करें।